Hello friends, Manju Tyagi here. इस वर्ष सन 2021 में Sant Ravi Das Jayanti 27 फरवरी की है। इस वीडियो में Sant Ravi Das कौन थे, उनका जन्म कब और कहाँ हुआ, उनकी विशेषताएं, उनसे संबंधित Pauranik kathayen, उनके विचारों को अभिव्यक्त करते उनके दोहे आदि की संपूर्ण जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि कुछ भी मिस ना हो जाए। माघ पूर्णिमा को Sant Ravi Das जी की जयंती मनाई जाती है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार इस वर्ष 2021 में Guru Ravi Das जी की जयंती 644वीं जयंती मनाई जा रही है। इस दिन उनकी पूजा अर्चना के साथ ही देश के कई हिस्सों में शोभा यात्राएं भी निकाली जाती हैं। उनके जन्म की प्रामाणिकता को लेकर मतभेद है, लेकिन ज़्यादातर विद्वान 1398 की माघ शुक्ल पूर्णिमा को ही उनकी जन्मतिथि मानते हैं। Guru Ravi Das का जन्म कुछ धारणाओं के अनुसार रविवार के दिन हुआ था, जिस कारण उनका नाम रविदास रखा गया। उनकी माता श्रीमती कालसा देवी एवं पिता श्री संतोख दास चर्मकार थे। उन्होंने भी अपना पैतृक कारोबार ही अपनाया और उसी को उन्होंने भक्तिमय ढंग से अपनाया। रैदास बचपन से ही साधु संतों के प्रभाव में रहने लगे, अतः भक्ति की भावनाओं के धनी वे बचपन से ही थे। एक पौराणिक कथा के अनुसार वे अपने एक साथी के साथ प्रतिदिन खेलते थे। एक दिन जब वह नहीं आया तो रविदास जी उसे ढूंढने चले गए। उन्हें पता चला कि उसकी तो मृत्यु हो गई है। बहुत दुखी हुए, उसके पिता के पास पहुंचे। उन्होंने अपने बेटे के मृत शरीर की ओर इशारा किया और बताया कि उसकी मृत्यु हो गई है। बहुत दुखी हुए रविदास और बोल उठे, यह समय सोने का नहीं है मित्र, उठो, मेरे साथ लुका छिपी खेलो। उनकी यह बात सुनकर मित्र खड़ा हो गया। यह चमत्कार उनकी असीम अलौकिक शक्तियों के कारण ही हुआ जो उन्हें बचपन से ही प्राप्त थी। यह बालक और कोई नहीं, उनके गुरु शारदानंद जी का पुत्र ही था। कुछ समय बाद उन्होंने पूरा ध्यान राम और कृष्ण की भक्ति में लगाया, समाज सेवा में लीन रहे और संत बन गए। उनके मन में लालच या द्वेष बिल्कुल नहीं था। उनका मन भगवान के मंदिर के तुल्य था। इस प्रकार के लोगों में ही भगवान हमेशा निवास करते हैं। Sant Ravi Das के विचार उनके दोहों में समाहित हैं और उन्होंने बड़ी खूबसूरती से इन्हें अपने दोहों में पिरोया हुआ है। का सर्वाधिक प्रचलित दोहा है, मन चंगा तो कठौती में गंगा। उनका यह प्रसंग बहुत ही लोकप्रिय है। इसका अर्थ है कि यदि मन पवित्र है और जो अपना कार्य करते हुए ईश्वर की भक्ति में तल्लीन रहते हैं, उनके लिए इससे बढ़कर कोई तीर्थ स्थान नहीं हो सकता।
इस भाव को और स्पष्ट करने के लिए आपको उनका एक और वृतांत सुनाती हूँ। एक बार Sant Ravi Das जूतों की मरम्मत कर रहे थे। एक ब्राह्मण उनके पास आए और बोले कि चलो गंगा स्नान के लिए चलना है। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो नहीं जा सकता क्योंकि मेरे पास बहुत काम है और अर्जेंट काम है। लेकिन उन्होंने कहा कि ठीक है, आप ये मेरी चार सुपारी लेते जाओ और यह गंगा माँ को चढ़ा देना। पंडित जी ने जाकर गंगा स्नान किया और माँ गंगा को वो सुपारियाँ चढ़ा दी। जैसे ही वो सुपारी चढ़ाई, माँ गंगा प्रकट हुई और उन्होंने कहा कि एक कंगन उपहार रूप में पंडित जी को दिया कि लो इसे रविदास को दे देना। पंडित जी ने उस कंगन को घुमा फिरा कर देखा, हीरे जवाहरात पन्नों का जड़ा हुआ वो कंगन था, बहुत ही खूबसूरत। उनके मन में लालच आ गया और उन्होंने सोचा कि क्यों ना इसे मैं अपनी पत्नी को भेंट कर दूं। उन्होंने उसे पत्नी को भेंट कर दिया। पत्नी भी बहुत लालची थी, वो सुनार के पास गई, सोचा इसको बेच दूं और माला माल हो जाऊं। सुनार ने देखा ये बहुत कीमती है, राजा इसकी बहुत अच्छी कीमत दे सकता है। वो राजा के पास पहुंच गए। राजा के पास गए तो राजा ने वो कंगन रानी को दिखाया। रानी उस कंगन पर इतनी मोहित हो गई कि उन्होंने कहा कि मुझे तो इसके साथ का दूसरा कंगन चाहिए। अब राजा ने फौरन सुनार को बुलाया कि इस, इसके साथ का दूसरा कंगन ला कर दो। सुनार पंडित जी के पास पहुंचे और पंडित जी भागे भागे रविदास जी के पास पहुंचे और सारी कहानी रविदास को सुनाई कि किस प्रकार माँ गंगा ने तुम्हारे लिए उपहार स्वरूप एक कंगन दिया था और किस प्रकार वो राजा के पास तक पहुंच गया है और अब उसके साथ के दूसरे कंगन की आवश्यकता है। रविदास मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि बैठो, मैं तुम्हारी समस्या का समाधान करता हूँ। बोले किस प्रकार करोगे? कि जहाँ से एक कंगन आया है वहीं से मैं दूसरा कंगन तुम्हें मंगा देता हूँ। उन्होंने गंगा माँ को प्रणाम किया, जय गंगा माँ, जय गंगा माँ, गंगा माँ का आह्वान किया अपनी कठौती के अंदर ही, कठौती जिसके अंदर वो अपने चमड़े आदि को धोते थे, उसी में उन्होंने माँ गंगा का आह्वान किया। माँ गंगा प्रकट हुई और उन्होंने उनसे उस कंगन की मांग की और माँ गंगा ने उन्हें कंगन देकर अपने प्रिय भक्त के प्रति अपने वात्सल्य का प्रदर्शन किया। रविदास जन्म के कारण नहीं होत न को नीच, ये भी उनका बहुत प्रचलित दोहा है। इसका अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति छोटा या बड़ा अपने जन्म के कारण नहीं होता, बल्कि अपने कर्म के कारण होता है। व्यक्ति के कर्म ही उसे नीचा या ऊंचा बनाते हैं। सभी को एक समान से रहने की शिक्षा उनके द्वारा इस दोहे में दी। रैदास कही जाके हृदय रहे रैन दिन राम, सो भक्ता भगवंत सम, क्रोध न व्यापे काम।
रैदास जी के इस दोहे का अर्थ है कि भक्ति में ही शक्ति होती है। जिस हृदय में दिन रात राम के नाम का वास होता है वह हृदय स्वयं राम के समान होता है और वह क्रोध एवं काम भावना का कभी भी शिकार नहीं होता। कर्म एवं कर्म फल के बारे में भी रविदास जी का एक बड़ा प्रचलित दोहा है, कर्म बंधन में बंध रहियो, फल की ना तजियो आस, कर्म मनुष्य का धर्म है, सत भाकई रविदास। जिसका भावार्थ है कि हमें हमेशा कर्म करते रहना चाहिए और साथ साथ मिलने वाले फल की भी आशा नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि कर्म हमारा धर्म है और फल हमारा सौभाग्य। जाति पात के जंजाल में फंसे हुए हमारे समाज के लिए भी एक बहुत सुंदर संदेश संत रविदास जी ने दिया है। जाति जाति में जात है, जो केतन के पात, रैदास मनुष्य ना जुड़ सके जब तक जाति न जात। इस दोहे में संत रविदास जी कहते हैं कि केले के तने को छीला जाए तो पत्ते के नीचे पत्ता, पत्ते के नीचे पत्ता मिलता चला जाएगा और अंत में कुछ भी नहीं मिलेगा। ठीक इसी प्रकार इंसान भी जातियों में बट गया है और जातियों ने इंसान को बांट दिया है। अंत में इंसान भी खत्म हो जाता है, पर जातियां खत्म नहीं होती। जब तक जातियां खत्म नहीं होंगी इंसान एक नहीं हो सकता। भगवान की भक्ति की महिमा का गुणगान करते हुए संत रविदास जी का एक दोहा, जा देखे घिन उपजे नरक कुंड में बास, प्रेम भक्ति सो ऊधरे प्रकटत जन रविदास। रविदास जी कहते हैं कि जिस रविदास को देखने से लोगों को घृणा आती थी, जिनका निवास नरक के समान था, ऐसे रविदास का ईश्वर भक्ति में लीन हो जाना सच में फिर से उनकी मनुष्य के रूप में उत्पत्ति हो गई है। मन ही पूजा मन ही धूप, मन ही सेऊं सहज स्वरूप। रविदास जी कहते हैं कि भगवान हमेशा एक स्वच्छ और निर्मल मन में निवास करते हैं। यदि आपके मन में किसी प्रकार का बैर, लालच या द्वेष नहीं है तो आपका मन भगवान का मंदिर है, दीपक और धूप के समान है। इस प्रकार के लोगों में ही भगवान हमेशा निवास करते हैं। कृष्ण करीम राम हरि राघव, जाव लग एक न पेखा, वेद कतेब कुरान पुराणन सहज एक नहीं देखा। इस दोहे में संत रविदास जी कहते हैं कि भगवान एक ही है, उसके राम, कृष्ण, हरि, ईश्वर, करीम, राघव नाम अलग अलग हैं। सभी धार्मिक ग्रंथों में, चाहे वे वेद हैं, कुरान हैं, पुराण हैं, कुछ भी हों, उनमें एक ही ईश्वर का गुणगान किया गया है। ये सभी ग्रंथ ईश्वर की भक्ति का पाठ पढ़ाते। रहीमन निज संपत्ति बिना को न विपत्ति सहाय, बिन पानी ज्यों जलज को नहीं रवि सके बचाए। इस दोहे में Sant Ravi Das जी कहते हैं कि मुश्किल परिस्थितियों में व्यक्ति की सहायता कोई नहीं करता है, उस समय उसके द्वारा कमाई गई आध्यात्मिक एवं भौतिक संपत्ति ही उसकी सहायता करती है। ठीक उसी प्रकार जैसे सूर्य भी तालाब का पानी सूख जाने पर कमल को सूखने से नहीं बचा सकता, इसी प्रकार मनुष्य को भी विपत्ति में भगवान के सिवाय कोई नहीं बचा सकता। हरी सा हीरा छांड के। इस दोहे में रविदास जी कहते हैं कि जो लोग हरि जैसे बहुमूल्य हीरे को छोड़कर दूसरी चीज़ों की आशा करते हैं, उन लोगों को अवश्य ही नरक में जाना पड़ता है। अर्थात ईश्वर की भक्ति को जोड़कर इधर उधर भटकना व्यर्थ है। कह रविदास तेरी भक्ति दूरी है, भाग पड़े सो पावई, तजी अभिमान मोटी आपा पर, पिपिलक हवई चुनी खाटवई। इस दोहे में Sant Ravi Das जी कहते हैं कि ईश्वर की भक्ति व्यक्ति को अपने भाग्य से प्राप्त होती है। यदि मनुष्य में थोड़ा सा भी घमंड नहीं हो तो वह अपने जीवन में अवश्य सफल होता है। बहुत सुंदर संदेश अपने दोहे के माध्यम से रविदास जी दे रहे हैं। ब्राह्मण मत पूजिए जो होवे गुणहीन, पूजिए चरण चंडाल के जो होवे गुण प्रवीण। इस दोहे के माध्यम से Sant Ravi Das जी संदेश देते हैं कि किसी को भी सिर्फ इसलिए नहीं पूजना चाहिए कि वह किसी पूजनीय पद पर है। यदि उस व्यक्ति में उस पद के अनुरूप पूजनीय गुण नहीं हैं तो उसे नहीं पूजना चाहिए। और यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जो किसी पूजनीय पद पर तो नहीं है पर उसके पूजनीय गुण हैं तो उसे अवश्य पूजना चाहिए। Sant Ravi Das जी का संपूर्ण जीवन प्रभु भक्ति में ही बीता। उनका माँ गंगा से भी अनेक बार साक्षात्कार हुआ और उनके आशीर्वाद उन्हें प्राप्त हुए। प्रभु की भक्ति में उनके उद्गारों को जहाँ तक सुना जाए कम है। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। यह उनकी बहुत ही प्रचलित पदावली है। Sant Ravi Das जी ने अपने दोहों में समाज में फैली बुराइयों को दूर करने का प्रयत्न किया है और लोगों में सकारात्मक ऊर्जा का विस्तार किया है। इसके साथ ही लोगों को सत्य के मार्ग पर चलाने की प्रेरणा भी दी है। मुझे उम्मीद है आपको यह Sant Ravi Das जी के ऊपर एक Complete video पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल Life Is Precious को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने मित्रगणों के साथ में शेयर करें। Thank you so much for watching the video. See you soon with a new video.